amazfit की एक नई स्मार्ट वॉच इंडिया में बहुत जल्दी बेसिकली सेल पर जाने वाली है, Amazfit GTS 2 new version. अभी जो GTS 2 है उसी का नया वर्जन ये आपको मिलेगा। जैसे अभी कुछ टाइम पहले Amazfit GTS 2 mini का new version आया था, वैसे ही GTR 2 का भी new version आ रहा है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Amazfit GTR 2 का जो new version है इसमें कौन-कौन से फीचर्स आपको मिलेंगे, क्या इसकी प्राइस होगी, और आपको बता दूं कि जो Amazfit GTR 2 पहले वाली है उससे थोड़ी सस्ती आपको देखने को मिल जाएगी और कब ये सेल वगैरह पर जारी सब कुछ आपको पता चल जाएगा। तो अगर आपको भी थोड़ा एक अच्छी स्मार्ट वॉच चाहिए तो आप जरूर से इसको देख सकते हो नए वर्जन को। सबसे पहले फिजिकल ओवरव्यू की बात कर ले तो Amazfit GTR 2 का जो new version है, आप इसमें आपको सर्कुलर फ्रेम मिल जाएगा, पहले जैसे इसी आपको डिजाइन मिल जाएगा और इसमें जो है एल्युमिनियम का फ्रेम मिल जाता है। राइट हैंड साइड में दो फिजिकल की आपको मिल जाती है, सिलिकॉन के स्ट्रैप हैं, चेंजेबल हैं, दो कलर में आपको स्मार्ट वॉच मिलेगी। तो डिज़ाइन वगैरह में कोई चेंज नहीं है, बिल्कुल पहले जैसा ही आपको डिज़ाइन इस बार भी देखने को मिलेगा। वैसे इस वाले स्मार्ट वॉच में 1.39 इंच की आपको सर्कुलर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, 326 ppi pixel density है, 450 निट्स की ब्राइटनेस है, तो आउटडोर आपको विजिबिलिटी का इशू फेस करने को नहीं मिलेगा। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपको मिल जाता है, क्लाउड बेस्ड बहुत सारे वॉच फेसेस मिल जाएंगे और आप खुद की इमेज को भी as a watch face use कर सकते हो। तो डिस्प्ले साइड से भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, एंटी फिंगर कोटिंग वगैरह आपको इस टॉप में देखने को मिल जाएगी। तो ये सारे फीचर्स मिलेंगे, डिस्प्ले मतलब काफ़ी बढ़िया आपको मिलेगी, उसमें कोई प्रॉब्लम आपको फेस करने को नहीं मिलेगी। आपको जो स्पोर्ट्स मोड मिलेंगे वो 90 प्लस स्पोर्ट्स मोड आपको मिल जाते हैं काफ़ी अच्छी डिटेलिंग के साथ में, और इसमें बिल्ट इन जीपीएस है, तो बेसिकली आपको जीपीएस डेटा भी मिलेगा। अगर आप आउटडोर जाके कोई वर्कआउट करते हैं तो बहुत अच्छी एक्यूरेसी आपको जीपीएस की और वर्कआउट्स की दोनों की मिलेगी इस वाले स्मार्ट वॉच में। फिटनेस फीचर साइड से देखा जाए तो इसमें हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिल जाती है, SpO2 है, स्लीप ट्रैकिंग है, स्ट्रेस मॉनिटरिंग है, calorie burn, step count, sedentary reminder, water reminder, इस तरह के जो बेसिक फीचर्स होते हैं फिटनेस फीचर्स वाले वो सारे आपको मिलेंगे। लेकिन amazfit की जो एक्यूरेसी है काफ़ी अच्छी होती है, तो इस वाले स्मार्ट वॉच में काफ़ी एक्यूरेट डेटा आपको देखने को मिलेगा। वैसे सेफ्टी पर्पज से स्मार्ट वॉच काफ़ी अच्छी होने वाली है, 5 ATM का सर्टिफिकेशन मिलता है, मतलब आप इसको पहन के आराम से स्विमिंग शावर ले सकते हो, स्मार्ट वॉच ख़राब नहीं होगी। Amazfit GTR 2 का जो new version है इसमें ब्लूटूथ कॉल की फंक्शनैलिटी आपको मिल जाती है, तो प्रीमियम क्वालिटी के माइक्रोफोन और स्पीकर मिलते हैं, तो आप इससे ब्लूटूथ कॉल कर सकते हो। कोई कॉल आई है तो आप रिसीव करके भी इसके थ्रू बात कर सकते हो। और, और इसमें आपको थ्री जी बी की ऑनबोर्ड स्टोरेज भी देखने को मिल जाती है, तो लगभग से 300 टू 600 आप ऑडियो सॉन्ग्स को इसमें स्टोर भी कर सकते हो और आप बाद में उनको प्ले कर सकते हैं डायरेक्टली स्मार्ट वॉच से। और इसमें आपको वॉइस असिस्टेंट का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बैटरी बैकअप की बात करें तो 471 mAh की बैटरी मिल जाती है। हैवी यूज़ पे 6 डेज़ का बैटरी बैकअप कंपनी क्लेम करती है और नॉर्मल यूज़ पे अराउंड आपको 11 टू 12 डेज़ का बैटरी बैकअप मिलेगा। अगर आप ब्लूटूथ कॉल्स को यूज़ करते हो तब उस केस में आपको 1 से 2 दिन का बैटरी बैकअप इस वाले स्मार्ट वॉच में मिल जाएगा। वैसे अगर नोटिफिकेशन साइड से देखा जाए तो इसमें सभी तरह का नोटिफिकेशन अलर्ट आपको मिलेगा, कॉल, मैसेज, ईमेल, आपके सोशल मीडिया ऐप के नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन को आप कस्टमाइज कर सकते हो इनके ऐप के थ्रू। तो ओवरऑल दोस्तों कुछ इन्हीं फीचर्स के साथ में Amazfit GTR 2 new version जो है ये इंडिया में बहुत जल्दी सेल पर जाने वाले है। सबसे पहले बात करें इसकी प्राइस की, तो जिस दिन ये सेल पर जाएगा फर्स्ट डे इसकी प्राइस होगी टेन ट्रिपल नाइन, मतलब ग्यारह हज़ार रुपये, और सेकंड डे से इसकी जो प्राइस होगी, रेगुलर प्राइस वो होगी इलेवन ट्रिपल नाइन, मतलब बारह हज़ार रुपये। और ये फर्स्ट टाइम सेल पर जा रही है तेईस मई को दोपहर बारह बजे फ्लिपकार्ट पे। तो अगर आपको एक हज़ार रुपये बचाने हैं तो तेईस मई को जाके आप इसे बाय कर सकते हो। बाकी मैं इसका एक बहुत जल्दी जो है कंपैरिजन वीडियो लाने वाला हूँ, जो Amazfit GTR 2 previous version है और जो new version है, इसमें क्या कुछ आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, इसकी वीडियो बहुत जल्दी मिलेगी, तो उसका भी वेट आप कर सकते हो। बाकी आप लोगों को दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी, क्या आप इसके लिए इंटरेस्टेड हो या फिर नहीं, आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो लाइक करने के साथ साथ सब्सक्राइब करिए कुछ इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।